नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं सड़ी हल्चल मैं हूँ आपके साथ अश्रक चोपरा नंगल डैम से शुरू होने वाले सत्रुज्रिया में एक व्यक्ति पूरे आठ दिनों तक पसा रहा और आठ दिनों के उपरा उक्त व्यक्ति को पुलिस के सहजोग से फलाई ओवर के निर्मान में जूटी कॉंपनी के ने रेस्क्यू कर बाहर निकाला हलाकि जब जहें रेस्क्यू किया गया उस समय मीडिया करमी उपस्तत नहीं थे लेकिन इस रेस्क्यू की तस्वीरे सोचल मीडिया पर खूब बाइरल हो रही हैं फ्लाई ओवर के निर्मान में जूटी कॉंपनी के साइड एंजीनियर अंशुर दिवेदी ने इस पारे में जानकरी देते हुए का कि कुछ दिन पहले एक व्यक्ति को सत्रु द्रिया में बैठे हुए देखा गया था लेकिन तब सभी ने सोचा कि हो सकता है कि जह व्यक्ति म बाहर निकाला तो उसने बताया कि 30 नवंबर को बाबा उदो मंदर के निकट सत्रु द्रिया में नहाने उत्रा था और नहाने के उपरां सत्रु द्रिया के बीचों बीच पड़ी खाली जगहा पर अराम करने सो गया लेकिन 8 दिसमबर को बीबेंबी मैनेजमेंट ने और वह बीच में ही फसा रहे गया जिसे आज बाहर निकाला गया है क्या कहा इस पारे में जानकरी देते हुए अंशुल दिवेदी ने पहले जह सुने मैं प्रजेक्ट इंचार्च पांच दिन पहला मतलवसी देख्या सी गए थे सामने हां पैपां ते कोले बंदा वेठा सी गा ते अपाओ दो थोड़ा जे इजली लिया नॉर्मली लिया भी होएगा कोई मची मुची फर नाला होएगा भी निकल जेगा लेकिन काल मेंनू प पुछों गालबात करो वियो की चक्कर है क्यों वैठे की दिक्कत है ते फिर उना ने जद गालबात कि इतां पाता लग अब हो साथ-एट दिन तो बंदा होँ में विच्च फसय होया सी गा को कुछ दिन पहला ऑपना पानी चटिया सी गा थोड़ा जानू धी डाउट वाय विकते थे सेव्टी रीजन है डैम करके अपा तरंत मतल परशासन नोलज दिती उना दी नोलज देविचे पाया विपाई एद्दा करके वी बंदा है जड़ा वी बिचे फस्या होया है वी देखो की में करने है फिर अपने जड़े मोके ते डी एस्पी अपने हो एसे चों है सब्सक्राइब देखो करके सब्सक्राइब जो अपने लवे साधन सीगे फिर उसाधन रही हो बंदेनू अपा बाहर कट्या जिए जो गालवात हो यो ने दस्या हो केंदा ही मैं अंधपूर सहिव मतलले वर्डाही कम करना वी अद्दाइन नंगल भी मैं आया होया सी गा पानी दाबाव तेसी भी तैरना में नू अंदानी सीगा विसकर के भी मैं नू निकल सकेया ते ना मैं अधरो निकल सकेया ते केडिया मशीन ना लगाई यह इन्य उन्चाई दसी जरी फलाई ओब तफले सत्रों द्रया तके साथ फुट दी उन्चाई है अधर जाब इस वारे में जानकर इलेने है तो ठाना परवारी साव इंस्पेक्टर दानिश पीर सिंसे इस परक किया गया तो उन्होंने कहा कि जैसे ही इस बारे में उन्हें जानकारी विली तो तुरंत मोके पर पहुँचकर उक्त व्यक्तिक तो हेड्रे की मद्द से बाहर निकाला और पूश्ताच में उसने बताया कि वह हर्याना के श साथ द्रिया के दोनों और इतना पानी भर गया था कि बाहर नहीं निकल पाया ठाना परवारी ने कहा कि उक्त व्यक्तिके परीजनों को बलाकर अच्छी तरह पूश्ताच करने के परांथ उनके हवाले कर दिया है क्या कहा ठाना परवारी साव इंस्पेक्टर दानिश वीर सिंग ने आप भी सुने जीजरो गालिक बंदार जी रसकी विता क्या माम लागी एजी सानू इन्फोर्मेशन आई सेगी ते एस्डियो साब जढ़े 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 काम चाल रहा है परमोध सैनी उनना फोन आया कहांदे भी कोई बंदा जढ़ा है का दो अब पूरी मशीन ला के उसे छुला बना के उननू रसक्यू किता हो थो फिर उस तो बाद उससे बंदे नू अपटा ले आ के फुरा प्रोपर वेरिफे किता ते थाने चरहाथ फिर और लोदे कार्दे बला के हर आने च वोदा शा बात लिजा कोई पिन्ट पैनदा है सब्सक्राइब करता हुँ ठीक हो बिल्कुल मेडिकल कंडिशन ठीक ही करना भी उत्ते पहुंच्छा पानी तो अनुबी पता है कि हाफ्ता पांसाथ दिन पहला पानी चट्डेया गया है ठीक है बीबीमी बलू जिदे गर के अपना टैंपरेरी ब्रीज है अभी खतम हो गया जढ़ा है ऐसे दीन जढ़ा आया थी यहां तो जब ना आनों के उत्त भी सो गया अक्शली मज़डूर है गाहा ना ब्याया होया ठीक है पानी शट्ता पानी पार कि मुड़ के जाना ही सगया थी फसक गया तो इस साइड किसे आ जाना भी हो एगा एक तिन किसी कोई मैनो द सब्सक्राइब भी बला ले सिगे ते पर उपर जड़ा हैगा जड़ी प्रकॉशन लेके उनों बार कट लेया ते नाम होदा सिगा जी नाम मेरी डायरीच लिखिया है ते जो बेसिकली पता लगया चाली पंतालीक साल हुदी उमर सिगी एक होदा ब्रदर सिगा अनमेरिड जोली मार्किट में खुल गई है चश्मों की नई दुकार बशिष्ट ऑप्टिकल यहां आपको मिलेंगे हर तरह के ब्रेंडड चश्मे वो भी बाजार से काफी कम दापर नजर के चश्मे लगवाने बालों की नजर पहले अतियाधूनिक मशीनों से निशुलक जाच करने के उपरांत आटोमेटिक मशीनों से त्यार चश्मा चंद मिंटों में ही उपलब करवाया जाता है तो एक बार सीवा का मोका अवश्य दे हमारा पता नोट करें बशिष्ट ऑप्टिकल नंगल संतोशगर मुख्य मार्क निक्ट गोल्डन पैलस अजोली मोट जिला उन्ना ह हमारा फोन नंबर 99.155.84.190